नमस्कार दोस्तों, Rekha Das ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ गुजरात के फ़ेमस नमकीन सिंगदाना की रेसिपी शेयर करूँगी। आज के ये सिंगदाना की रेसिपी को आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। ये सॉल्टेड मूंगफली आप बोल सकते हो, सिंगदाना बोल सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। रेगुलर जो हम मूंगफली खाते हैं उससे काफ़ी अलग और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो अगर थोड़ा सा भी आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में भी मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए देरी ना करते हुए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कच्चे मूंगफली ले लिया है दो कप। आपको जितना बनाना है आप उतना ले सकते हो। तो दो कप मैंने कच्चे मूंगफली ले लिया है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले हम एक बर्तन में ले लेंगे तीन कप पानी। दो कप हमारा मूंगफली है तो हम यहाँ पे तीन कप पानी डालेंगे। पानी को हम पहले अच्छे से गर्म करेंगे। डालेंगे डेढ़ चम्मच नमक और पानी को अच्छे से हम पहले गर्म करेंगे। पानी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम डाल देंगे कच्चे मूंगफली। गैस का फ्लेम हम मीडियम करेंगे और मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट हम बॉईल करेंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है और पाँच मिनट हम पहले बॉईल होने देंगे, उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तब तक मूंगफली हमारा अच्छे से फूल जाएगा। पाँच मिनट हो गए, मूंगफली हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और पैन को हम कवर करके रख देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हम रेस्ट के लिए रखेंगे, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। और अभी आप देख सकते हो मूंगफली हमारा कैसा है। ये पाँच मिनट बाद और अच्छे से फूल जाएगा। तो पाँच मिनट ढक के हम रेस्ट के लिए रखेंगे। पाँच मिनट हो गए, अब हम मूंगफली को छान लेंगे। तो इस तरीके से हम छन्नी में निकालेंगे और एक प्लेट में रखते जाएँगे। मूंगफली हमारा अच्छे से फूल गया है, आप देख सकते हो। देखिए, इस तरीके से हम छन्नी में कुछ देर रखेंगे, जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो मूंगफली से वो नीचे की ओर आ जाएगा। बस दो मिनट हम इसी तरीके से रहने देंगे। दो मिनट बाद हम एक कढ़ाई में ले लेंगे एक कप नमक। नमक को हम पहले अच्छे से गर्म करेंगे और ये नमक यूज़ के बाद आप फेंकिएगा नहीं, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के आप रख सकते हो। जब कभी आपको कोई भी चीज़ बेक करना हो तो आप इस नमक का यूज़ कर सकते हो। मूंगफली भूनना या आलू रोस्ट करना, हर चीज़ आप इस नमक से कर सकते हो। तो यूज़ के बाद आप इसे फेंकिएगा नहीं। तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है और नमक को हम पहले गर्म कर लेंगे।
और मूंगफली में से जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो निकल गया है, लेकिन मूंगफली पूरी तरीके से ड्राई नहीं है। बस दो मिनट छन्नी में रहने दिया था और मूंगफली अभी भी हमारा गीला है, आप देख सकते हो। नमक हमारा हल्का जैसे ही गर्म हो जाए, हम यहाँ पे मूंगफली डाल देंगे। तो दो कप मूंगफली है, हम एक बारी में नहीं डालेंगे, आधा अभी हम डालेंगे और आधा दूसरे बार में हम इसे फ्राई करेंगे। तो बस गैस का फ्लेम हम लो मीडियम करके इस तरीके से हम मूंगफली को नमक के साथ चलाते रहेंगे। और अभी आप देख सकते हो मूंगफली के अंदर सारे नमक चिपक गया है, लेकिन टेंशन मत कीजिए, ये जैसे जैसे भूनता जाएगा वैसे वैसे नमक इससे मूंगफली से अलग होता जाएगा। तो गैस का फ्लेम हमें हाई नहीं करना है, हमें लो मीडियम में फ्राई करना है। पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा। एक बार आप इस तरीके से ये मूंगफली बना के ज़रूर देखिएगा। और सर्दी का सीज़न है, वैसे ही बहुत ही अच्छा लगता है हम सभी को मूंगफली खाना। ये जो नमकीन सींगदाना है, मार्केट में आपको इजीली मिल जाते हैं, लेकिन काफ़ी महँगे रेटों में आपको मिलता है। तो इस तरीके से अगर आप कच्चे मूंगफली घर में लाके बना के रखोगे तो आपको मार्केट जाने की भी ज़रूरत नहीं है और डबल रेट में आपको ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दो से तीन मिनट हो गया है, मैं लगातार इसे चलाती रह रही हूँ बीच बीच में। बस और चार से पाँच मिनट लगेगा। और आप देखेंगे मूंगफली का कलर भी बहुत ही अच्छा आए है और ये जो नमक लगे हैं ये भी अलग हो गया है मूंगफली से। चार मिनट हो गए मूंगफली को हमें भूनते हुए और आप देख सकते हो हल्का इसमें से नमक अलग होना शुरू हो गया है, लेकिन मूंगफली हमारा अच्छे से अभी भूना नहीं है तो इसे हमें दो मिनट और मीडियम फ्लेम में भूनना है। हाई फ्लेम में मत भुनिएगा, नहीं तो मूंगफली अंदर से कच्चा रह जाएगा। और आप देख सकते हो कलर किस तरीके से धीरे धीरे चेंज होता जा रहा है। देखिए, दोनों का कलर बिल्कुल अलग है। बस दो मिनट हमें और भून लेना है। फ्रेंड्स, थोड़ा सा ही सही, लेकिन एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
आठ नौ मिनट हो गए और मूंगफली हमारा अच्छे से भून गया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, कलर भी इसका चेंज हो गया है। देखिए, तो छन्नी में हम इस तरीके से निकाल लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा नमक है वो नीचे कढ़ाई में आ जाएगा और एक प्लेट में हम रखते जाएंगे। आठ से नौ मिनट का टाइम लगे मूंगफली को भूनने में और इसी तरीके से बाकी जो मूंगफली है उसे भी हम भून लेंगे। बस हमें इस बात का ध्यान देना है कि हाई फ्लेम में हमें नहीं भूनना है। गैस का फ्लेम लो मीडियम करके हमें इसे आठ से नौ मिनट जब तक ऐसे कलर ना आ जाए तब तक हमें इसे चलाते रहना है। तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी नमकीन सिंगदाना। तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, उम्मीद है आप सभी को पसंद आएंगे। तो आज की ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगे तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, नए वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।